हलो और वल्कम टू आदित्या मैंट्स ये हम लोग का अलेवंत का सकेंड वीडियो होने वाला है और लास्ट पार्ट में ट्रिगोनोमेट्री का फर्स्ट पार्ट जो हम पढ़ाए थे उसमें हम लोग पढ़े थे angle, types of angle और unit of measurement of angle यानि angle को जो मापते हैं तो कौन-कौन से unit का use करते हैं तो जिसमें हम लोग पढ़े थे sixagesimal system जिसको degree measure कहते थे दूसरा था हमारा centesimal system जिसको grade measure कहते थे और तीसरा आया था circular system जिसको radian measure भी बोले थे तो ये तीनों पार्ट हम लोग देख चुके हैं अब हम लोग next पार्ट यानि ये second वाले पार्ट में देखने वाले हैं कि radian और degree radian और degree में क्या relation है क्योंकि इससे related question बहुत आप फुछे गया है हर बार तो इसको जाना बहुत ही ज़रूरी है और ऐसे भी कोई भी exam हो ये तो question आहीं जाता है ठीक है तो अब जो हम लोग परने वाले हैं वो परने वाले relation between radian and degree लेकिन जो भी student new हो प्लीज चैनल को subscribe कर लो and notification bell को click कर लो so that की new video का information तुमको मिलता रहे notification तुमको मिलता रहे तो चलो बिना समय बिताए start करते हैं let's start तो student अब हम लोग जो देखने जा रहे हैं वो देखने जा रहे हैं relation between radian and degree relation between radian and degree ओके ये degree लिखा है d e g r e degree ओके तो क्या है दोनों के बीच में relation radian और degree में तो यदि हम लोग 360 degree बोलते हैं तो 360 degree होता है 2 pi radian के एकवल 2 pi radian और बोले थे radian में power में c देंगे भी और नहीं भी दे तो कोई दिक्कत नहीं है radian ही कहलाएगा तो अगर student यहाँ पर थोड़ा बहुत वर्क करोगे तो काम चला आया जा सकता है 200 अगर cancel करें तो 180 times में cancel होगा और ये 2 cancel होगा 1 तो that means कि 180 degree is equal to pi radian कह सकते हैं तो आज से कोई पूछेगा कि relation बताए radian और degree में तो बोलेंगे 180 degree equal होता है pi radian अब जरा यहाँ से दो फर्मूला हम निकाल रहे हैं यहाँ से find out कर रहे हैं बताना 180 degree is equal to pi radian है तो क्या 1 degree equal pi by 180 radian तो होगा कहोगे yes sir बिलकुल होगा and अगर 1 radian पूछा जाए that is 1 to the power c पूछा जाए तो ये pi multiply होगे इदर divide आएगा that is 180 by pi degree होगा होगा की नहीं कहोगे yes sir होगा तो ये दो relation हम लोगों को हमेशा याद रखना है 1 degree is equal to pi by 180 और 1 radian is equal to 180 by pi हमेशा देखा गया है कि किसी ना किसी exam में जिसमें भी trigonometry आता है उसमें एक question ये जरूर ही पूछ लेता है वो engineering exam भी कहोगे तो उसमें भी पूछ लेता है ओके तो student यहाँ तक आसा करते हैं तुम लोग को अच्छे से समझ में तो आ गया होगा चलो जरा अब इससे related problem देखते हैं लेकिन related problem देखने से पहले थोड़ा हम पीछे जाना चारे हैं लास्ट पार्ट जो पढ़ाय थे उसमें जाना चारे हैं ध्यान देना उसमें degree का बात करेंगे grade का बात नहीं करेंगे अब काओगे सर grade का बात क्यों नहीं कीजिएगा क्योंकि किसी भी exam में grade से related question नहीं पूछा भी तक ठीक है ये बात का ध्यान डगना क्योंकि degree और grade लगवग सेम होता है क्योंकि process याद होगा degree हम लोग को कैसे मिला था जब right angle को 90 degree 60, 60 से divide किये थे मिला था और अगर हम grade की बात करें 100, 100, 100 से मिला था तो process लगवग सेम होता है खाली number बदलता है इसलिए उससे नहीं पूछा जाता है तो degree में क्या देखेते हैं हम लोग कि one right angle अगर इसको 90 से divide किया जाए 90 से divide किया जाए तो मिलता है one degree that is one right angle is equal to 90 degree बोल सकते हैं अगर one degree को 60 से divide किया जाए तो one minute बिलता है जिसको इस तरह से not कर सकते हैं तो one degree equal to 60 into one 60 minute होगा और इसी तरह से यदि हम लोग one minute को 60 से divide करेंगे तो one second मिलेगा that is one minute equal to 60 into one 60 second होगा यही छोटा सा part हम लोग देखे थे degree major में यानि six decimal system आसा करते हैं वो भी चीज़ फिर से समझा दिये समझ में और आगया होगा याद भी आगया होगा तो चलो जराब degree और radian इसमें किस तरह का question पूछा जाता है जरा दो तीर question के बारे में बात करते हैं तो एस्टो एंट हम लोग यहां पर फर्स्ट कोस्चन लेते हैं रेडियन डेगीरी से ओके लेकिना चेंज 7 पाइबाय 6 इन्टू डिग्री चेंज करना है 7 पाइबाय 6 को किसमें डिग्री में क्योंकि पाइबाय लगा हुआ है और कुछ भी सिम्बॉल नहीं है तो radian में ही है तो radian से किस में जाना है degree में जाना है तो कैसे बनाओगे चलो थोड़ा सा ध्यान देना 7 pi by 6 है इसको हम लोग को बदलना है किस में degree में अभी कुछ formula देखेते हम लोग 1 degree is equal to देखेते pi by 180 और 1 radian equal to देखेते 180 by pi और इसमें degree देखेते तो जड़ा यहां बताओ radian से किस में जाना है degree में तो radian यानि 1 radian का फर्मूला क्या है 180 by pi degree इसको एक ऐसे तरह सोचो कोई तुमसे question पूछे एक pain का cost है एक pain का cost है 6 rupees तो 4 pain का कीमत कितना होगा तो कहोगे sir 6 into 4 तो student 1 radian that means कि एक pain का कीमत है 180 by pi तो जड़ा बताओ 7 pi by 6 pain का कीमत क्या होगा 7 pi by 6 into this होगा की नहीं होगा तो इसको इलिग देते हम यहां पर since 1 radian is equal to 180 by pi degree therefore therefore this radian is equal to होगा this into 180 by pi degree degree एक बार ही दे देंगे pi pi cancel 6 6 3 जा तो यानि हो गया 7 into 30 और किसमें आ गए हैं degree में 7 3 जा 21 2 1 0 यानि 210 डिगरी हमारा final answer होगा ओके आसा करते हैं कि अगर आप कि अगरींसी डिगरी में जाना हो तो कोई दिक्कत नहीं होगा चलो चलते हैं next question की ओड़ो अधियों जाना हो चांस प्रहा नक k शी कि घट से हैं तरब हो छी कि आप ठीकत नहीं जा साराफाश हो छ रच्टी Ass acceptable 13 Pi x 12 इन्टू डिग्री 13 पाइब टुएल को किसमें चेंज करना है डिग्री में तो फिर वही बात Since 1 रेडियन इस्वाल टू 180 बाइब पाइब डिग्री Therefore 13 पाइब ट्वेल्ब इस्वाल टू 13 पाइब ट्वेल्ब इन्टू 180 बाइब पाइब डिग्री पाइ से पाइब कैंसिल हो गया 12 इन्टू 10 15 हो गया तो 13 इन्टू 15 हो गया तो जब मल्टिप्लाइ करोगे तो 1 कितना हो जाएगा 95 डिग्री यही हम लोग का आंसर हो जाएगा तो अब आसा करते रेडियन से डिग्री में तुम आसानी से आ सकते हो कोई दिक्कत नहीं होगा चलो एक कुस्चन और बनाते हैं अब कोगे सर समझ गया आप छूड़ दीजिए नहीं एक कुस्चन और बताते हैं जिसमें कुछ तुमको सिखने को मिलेगा तो लिखना कुस्चन 3 चेंज 5 pi by 24 इंटो डिग्री तो एस्टोरंट इसको कैसे बनाएं गएं तो जैसे बनाये थे उसी तरह बनाएं गे औरम एंट बाई फडिके जांगा एहां कुछ केंसील हो जाएगा 12 विट विप्टिन टाइमस हो तो 15 into 5 75 by 2 होगा डिग्री होगा देखो आंसर ये तुम लेक के चले जाओगे लेकिन आंसर यहां तक नहीं छोड़ना है अब कहोगे सर क्यों 75 by 2 डिग्री है ये डिग्री तक तुम पहुचा दिया लेकिन याद करो जब डिग्री पराये थे तो डिग्री से छोटा यूनिट था मिनट और मिनट से भी चोटा यूनिट था सकेंट जरा याद कर लो होगी एसर था तो एस्टुरेंट तुम डिग्री पे छोड़ना ही सकते तुम मिनट सकेंट तक जाओगे ठीक है तो आप कैसे जाओगे भाई तो कोई दिक्कत नहीं है यहां तक तो आसानी से आ सकते ह जैसे अभी दो एक्जामपल लिए थे सेम वर करके यहां तक तो आहीं सकते हो यहां से थोड़ा सा काम दियान से देख लो 75 में 2 से डिवाइड करोगे तो 37.5 होगा यह बात की गैरेंटी है अब बोलो 37.5 डिग्री है अब ज़रा तुम लोग से एक बात पूछना चाहाँ क यह कोई पूछने वाली बात है आसानी से लिख सकते हैं तो ज़रा यहां बताना इसको लिख सकते हैं 37 डिग्री प्लस 0.5 डिग्री आसा करते हैं सब को समझ में आड़ा होगा 37.5 डिग्री था 37 डिग्री प्लस 0.5 डिग्री अब बताना यहां 37 डिग्री को डाने दो 0.5 ड दिग्री को चेंज करेंगे तो कोगे सर किसमें चेंज किजिएगा डिग्री से जस्ट नीचे कौन आता है मिनट और याद करना कि one degree equal to 60 मिनट सबको पता होगा one degree equal to 60 मिनट तो बोलो this degree equal क्या होगा इसी में कितने से multiply कर देंगे 60 से लेकिन अब ये किसमें आ जाएगा मिनट मे डिग्री यहां से खतम हो जाएगा अब कोगे सर क्या करने की जवरत्ता नहीं करते तो करना है क्योंकि डिग्री तुमारा fraction 0.5 मतला fraction में आया तो उसको तुमको ठीक करना ही है हर हाल में अब डिग्री यहां से कैसे गाइब हुआ क्योंकि डिग्री 60 से multiply कर दिये तो अब ड डिग्री इक्वल 60 मिनट होता है तो 2 डिग्री इक्वल 2 इंटो 60 मिनट होगा 5 डिग्री इक्वल 5 इंटो 60 मिनट होगा 20 डिग्री इक्वल 2 इंटो 60 मिनट होगा देखो वही लिखे हैं आपर तो 37 डिग्री और 60 गुना 5 300 यानि 30 मिनट तो तुम कह सकते है इसको साथ लिख के 37 डिगरी 30 मिनट यानि 37 डिगरी 30 मिनट आशा करते सब को समझ में आया होगा अब कुछ सोच रहा होगा ज़र प्लस कहा गया अरे भाई तुम ऐसे भी लिख सकते हो कोई प्राब्लेम नहीं है जब तुम 37 डिगरी 30 मिनट लिखे तो 37 डिगरी 37 डिगरी मिल गया और वो नहीं लिखोगे तब भी चलता है ओके आसा करते हैं सबको अच्छे से समझ में आया होगा एक लिखना और question खोड़ चेंज 210 डिगरी इंटू रेडियन अब डिगरी से हम लोग रेडियन में जाने का कोशिस कर रहे हैं तो जरा बताना सिस वन डिगरी इक्वल पढ़े थे पाई बाई वन एटी रेडियन होगे एसर बिलकुल पढ़े थे थोड़ी दिर पहले तो जरा बताना यहां से 210 डिगरी इक्वल क्या होगा 210 इंटू पाई वाई वन एटी 00 विल गेट कैंसिल और 37 जा 36 जा तो हो जाएगा 7 पाई वाई 6 रेडियन यही हम लोग का फाइनल आंसर हो जाएगा चलो एक और बताते हैं ताकि clarity मिल पाए सही से question 5 लिखना change minus 135 degree into radian लिख लिए question फिर से द्यान देना अब कोगे सर मैनस देगा तो आपको मैनस से कोई टेंसल लेने की जोरत नहीं है जैसा होता है वैसा ही होगा तो 1 degree is equal to this है तो minus 135 degree equal होगा minus 135 into pi by 180 इसमें कोई बड़ा बात सोचनी की जोरत नहीं है अब सी ध्यान दो सी दे भी सकते नहीं भी तो अगर हम यहां से हटा दे तो घबराने की कोई जोरत नहीं है हटा भी दोगे कोई दिक्कत नहीं है cancel हो जाएगा cancel करा लेते हैं 9 to alpha और cancel होगा 3 3 जा 3 4 जा यानि minus 3 by 4 answer होगे तो minus रहेगा तो उसको देखे घबराना नहीं कोई बड़ी बात नहीं है एक ही चीज होता है लिख लिए चलो चलते हैं next question 6 number question change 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 7 degree change 7 degree 30 minute into radian change 7 degree 30 minute into radian यह n है last में अब कहोगे sir यह कोई एक बात होनी चाहिए बेचारा डिग्री में नहीं है तो कैसे करेंगे भाई 60 तो 30 minute 30 by 60 खाली उसमें multiply कर दो कोई बड़ी बात नहीं तो 7 degree और यह हाफ हो जाएगा cancel हो के degree अब यह हो गया तुमारा 15 by 2 degree अब किस में बदलना है radian में और radian में बदलने के लिए किस से multiply कर लेंगे 5 by 180 से देख लो अब क्या होगा 12 times cancel हो जाएगा तो that is 5 उपर में 12 into 224 radian यह हम लोगों का final answer हो जाएगा आसा करते हैं सब को अच्छे से समझ में आ रहा होगा student not कर लें किर्फिया इसको यह जो questions अब बना रहे हैं यह जो clarity दिखा रहे हैं तुमको कहीं नहीं मिलेगा YouTube पे ढूंड के सोच लो तो इसलिए यह एक पैसा platform है जहां पे तुमको एक basic सी सिखने को मिलेगा और यह मेरी guarantee है maths में 100 out of 100 लाना ठीक है अराम से आएगा अगर जितना चीज हम समझार हैं पढ़ा रहे हैं उसको ध्यान में रखोगे तो तो एस्टूलेंट आज के बाद अगर तुमसे कोई बोले radiant से degree में convert करने हैं और degree से radiant में कोई tension कोई तकलीफ नहीं होगा किसी भी सर्थ पे अब तो आराम से तुम solve कर सकते हो अब ज़र हम recall करते हैं last part में एक formula परे थे चलो थोड़ा सा फिर से समझा देते हैं कि अगर कोई circle है और ये radius होगा ही guarantee ये भी radius होगा और इस length को बोले थे arc length हिंदी medium का बच्चा sharp की लंबाई L और अगर ये theta था तो theta equal formula आया था L by R आया था सब को पता है आसानी से समझ जाओगे L क्या है arc length चांप की लंबाई R क्या है radius यानि तिरजिया theta कौन है angle जो center पे बन रहा है तो कोई बरी बात नहीं है अब student एक महत्वपूर्ण सूचना देना चाह रहे है जो भी student चाहते हो कि 11th class का samucha syllabus यानि complete syllabus हम सर से ही पढ़ें आदित्य सर से ही पढ़ें आदित्य पुद्दार सर से ही पढ़ें क्योंकि हमको अच्छा लग रहा है सर का class तो definitely ये एक अच्छा मुका है आपके लिए आप मेरे साथ join कर सकते हैं ठीक है आप हमको call करेंगे 9570266389 नमबर पे या 8539951424 पे ज्यादा कोशिस करेंगे कि इसी नमबर पे बात किया जाए क्योंकि वो always available रहता है आप इस पे call करके मेरे से साड़ा information ले लीजिए कैसे क्या है course का और आपको एक daily बीडियो एक premium बीडियो आपको मिलता रहेगा जो कि आप कहने से भी comparison करेंगे तो आपको best feeling आएगा best message होगा आप सोच पाएंगे कि mathematics कितना आसान कर दिया अधित्य पुद्दर सर ओके तो बिल्कुल आप अगर मेरा paid course करिदना चाहते हैं तो ये आप ले सकते हैं क्योंकि YouTube पे पूरा syllabus मतलब पूरा complete syllabus डाल भी दो तो बहुत कुछ कम रहा जाएगा क्यों अब किसी बूक को तो फॉलो नहीं कर सकते न complete अगर हम केसी सिन्ना मालो आड़ी सिर्मागों करते हैं तो पांस साल लग जाएगा उतने सवाल को बोड़ पे बना के वीडियो बनाने है तो ये बात हम कहना चाहरे तो अगर आप वहां आएंगे तो वहां पे मैं आपको वीडियो दोंगा आपका mentorship करते रहूंगा मैं आपको वकाइदा कॉल करके पूछूंगा कि ये सवाल बना या नहीं कितने में problem हुआ फे डिया आप देता रहूंगा इतना सुखदा कर दोंगा कि आप वीडियो देख करके exam में hundred out of hundred definitely लेके आओगे ये मेरा वादर तो ये अगर आपको मन लग रहा है मेरे से class करने में प्लेज आप इस number पर कॉल करिये आपको online मैं बात करके online सारा कुछ अब लेवल करा दोगा ओके चलते हैं अब अपने main theme के पास तो student अगर कोई circle हो उसमें radius r हो, arc length l हो, angle theta हो तो theta equal lyr एक relation एक formula परेते तो होता क्या है इससे जो related question बनता है वो directly नहीं पूछता है वो थोड़ा ऐसा language में change करके पूछता है मतलब दो line का question बना देगा और finally formula यहीं use करना होगा तो चलो जड़ा दिखाते हैं question बना करके I think question 7 होगा, of course, तो question 7 में लिखना, find the radius find the radius find the radius of the circle of the circle in which a central angle a central angle a central angle of 45 degree of 45 degree max an arc max an arc of 187 cm तो जड़ा इस question को आप लोग समझे सही से कह रहा है find the radius आप radius पता करें हिंदी मेडियम वाले बच्चे तिरजिया बताएं of the circle एक circle का in which जिसमें a central angle एक केंद्री एकोन of 45 degree कितने degree का 45 degree का max बनाता है an arc of 180 cm 187 cm एक arc बनाता है 187 cm का जड़ा समझू क्या कहना चाला कोई एक circle है ओके तोड़ा सा तिर्चा बनेगा उससे गवराने के ज़वरत नहीं है central angle मतलब center पे जो angle बनदा है वो कितना बनदा है 45 degree और ये angle किसके कारण बनता है एक arc के कारण जिसका length है 187 cm तो जड़ा ध्यान देना अगर ये मिलाते हैं तो r होता है ये भी मिलाते हैं तो r होता है o a b suppose और ये जो arc length होगा यहां से यहां इसको हम लोग l मानते थे ये theta मानते थे यहां तक सबको पता है और ये जो theta मानते थे theta radian में होता है ये बात की guarantee है इसलिए इसके अंदर लिख देते है theta किसमे होता है radian में क्योंकि radian के definition से formula निकल के आया था और तब होता था formula theta equal lyr यहां theta किसमे है theta किसमे है radian में theta किसमे है radian में theta किसमे है radian में बार बार दिमाग पर जोड डालना नहीं तो भूल जाओगे degree लेके जाओगे सवाल गलत theta किसमे है radian में तो चलो जराव ध्यान दो तो क्या-क्या दिया हुआ है उसके बारे में बत कर लो given angle दिया है 45 यानि theta दिया है 45 degree arc length दिया है 180 cm यानि L दे दिया है 187 cm लाना क्या है radius find the radius यहां देखो क्या लाना है radius अब ज़रा ध्यान दो theta दिया है degree में काम नहीं चलने वाला हमको radian में लाना होगा और student अभी थोड़ी दिर पहले degree से radian में convert कराने के लिए आप लोग को हम सिखाए क्या था अगर degree से radian में जाना है तो pi by 1 80 से multiply करेंगे sir आप अभी बताए थे बताए थे की नहीं बताए थे कहो गया sir cancel करा दो 15 into 3 15 into 12 और 3 फोरजा यानी हो गया pi by 4 तो theta आगया कितना radian pi by 4 radian अगर radian में ही एंगिल दे देता तो तो कोई tension ही नहीं था कुछ सवाल में बचता नहीं अगर degree में देगा तो radian में हम पहले convert करेंगे तब कोई बात करेंगे पहले यहां तक not कर लो हम उस circle को मिटा रहे हैं अब बोलो we know यानी हम लोग जानते हैं theta equal ly r होता है और हम लोग को इसमें लाना किसका value है r का तो कोई बात नहीं theta कितना दिया हुआ है pi by 4 l कितना दिया है 187 और r हमारे पास बच गया तो यहां से r का value निकाल सकते हैं कोई बड़ी बात नहीं है कोगे sir कैसे निकालेंगे r का length हम कोई दिक्कत नहीं है अब ज़रा यहां बताना r यहां क्या है divide में इधर आएगा multiply में तो r equal क्या लिकोगे 4 into 187 और by में क्या हो जाएगा pi अब यह सब चीज़ तो सब को जानना है अब इसमें अगर दिक्कत होगा तो बहुत problem बली बात है यह तो बच्चा class का चीज़ है 187 into 4 और pi के बारे में सब जानता है 22 by 7 होता है तो 187 into 4 और यह 7 उपर चले जाएगा by में 22 हो जाएगा अब ज़रा cancel कराके देख लो यह हो गया तुमारा 187 11 से 17 times cancel हो रहा है और यह 2 times cancel हो रहा है और 2 से 4 भी 2 times cancel हो रहा है तो अमारे पास 34 into 7 आ रहा है तो यह हो जाएगा 238 cm 238 cm आसा करते हैं सब को समझ में आया होगा तो यह थीटा as well to LYR का यह फर्मूला और जानते हो तुम लोग को एक समझ के आस्चार्ज होगा यह railway में question इस तरह का पूछा हुआ है तो इसलिए कह रहे हैं कि trigonometric एक इसा बढ़ांच है न वो कहीं भी जा सकता है समझ गे न बात को यह चीज का धियान डखो असा करते हैं इतना सब को समझ में आ गया होगा चलो चलते एक question और ले करके आएं सारा concept clear कर देंगे निस्चिंतर हो करते हैं आएं कर दो आएं डिर्थ ल ने आप डाओ रहे हैं आएं आप रहें आए टिर्स अभव आविल माक्स आविल माक्स ओनेटी रेवलुटिंस एक्षासी रेवलुटिंस in one minute in one minute through how many radians through how many radians does it turn does it turn in one second in one second question समझो क्या कह रहा है कह रहा है और विल मैक्स एक विल विल मतलब पहिया चक्का गारी का जो पहिया होता है मैक्स 180 रेवलुटिंस इन वन मिनट एक सो असी वार रिवलुटिंस करता है 180 टाइम्स एवलुटिंस करता है वन मिनट में अब यहां पर क्या कह रहा है विल मैक्स 180 डेगरी रेवलुटिंस एक सो असी डिगरी से रिवलुटिंस कर रहा है इन वन मिनट कितने मिनट में वन मिनट तो ध्यान देना से वन मिनट एक्वाल वन एट्टी रिवलुटिंस ठीक है तो जड़ा यहां बताना वन मिनट का मतलब कितना होता है साट सकेंड सबको पता है तो बोलो वन सकेंड इक्वाल क्या होगा वन एट्टी रिवाई सिक्स्टी कैंसिल करा देंगे तो मतलब वन सकेंड में कितना बार चक्कर लगाएगा तीन बार वन सकेंड में कितना चकर लगाएगा तीन चकर तो कहता है कितना एंगिल बनाएगा रेडियन में जराद बताते हैं बोलो अगर कोई भी चक्का पईया वील जो भी है वो सर्कूलर होता है वरिताकार होता है और एक विरीत एक बार घुमेगा तो कितना डिगरी एंगिल बनाता है 360 डिगरी सबको पता है तो बताना यह चीज पता है वी नो यानि हम लोग जानते हैं वान रिवोलूशन इक्वल 360 डिगरी और यहां कितना रिवोलूशन हो रहा है तो बोलो थिरी रिवोलूशन इस उपल टू क्या होगा थिरी इंटू थिरी सिक्स्टी डिगरी होगा ना लेकिन वो फ्रहा स्मार्ट विल्य काम करके पूझा बोला नहीं हमको degree में नहीं चाहिए radian में मतलब थोड़ा काम बढ़ा रहा है कोई बात नहीं सर आप अगर degree से radian में जाना चाह रहे हैं तो हम क्या करेंगे πाई बाई 1 80 से multiply कर देंगे तो अब ये 2 times में तो 3 into 2 हो गया 6 πाई radian यही हम लोग का answer हो गया आसा करते हैं theta equal lyr radian से degree degree से radian में ये सारा concept अच्छे से clear होगा होगा मजा आ गया होगा तो ok student अगर आपको मेरा class अच्छा लग रहा है तो friends के साथ आप share भी करें और उसको बुलाएं इस पे कि join करो यहां पे एक ऐसा platform है जहां पे math सिखना बहुत ही असान है हमारे लिए तो ok दोस्तों चलो bye मिलते हैं next part